हेलो एब्रीवन बेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप घर पर 100% नेचुरल गुलाब जल और फेस पैक को कैसे बना सकते हैं सबसे पहले मैं आपको फेस पैक बनाना बताऊंगी उसके बाद गुलाब जल बनाना बताऊंगी यह है मुलतानी मिट्टी जो पंसारी के दुकान पे आपको आसानी से मिल जाएगी यह आपको पिसा हुआ पैकेट में भी मिलेगा लेकिन मैं यही मंगाती हूँ क्योंकि यह प्योर होता है मुलतानी मिट्टी को मैंने मिक्सी के जार में पीस लिया और यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच मुलतानी मिट्टी और इसमें डाला मैंने एक सुखे हुए संत्रे के छिलके जो मैं पहले से ही सुखा कर रखती हूँ अब इसमें मैंने डाला एक चम्मच चावल अगर आपके पास चावल का आटा है तो आप वो भी डाल सकते हैं इसके बाद मैंने इसमें डाला एक चम्मच बेसन बेसन को डालने के बाद मैंने इसमें डाला एक चम्मच हल्दी पाउडर अब मैंने सारे इंग्रिडियन्स को मिक्सी के जार में डाल कर बिल्कुल बारीक पीस लिया पीसने के बाद संत्रे की खुस्बू तो आपके पूरे घर में फैल जाएगी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सारे इंग्रिडियन्स को बिल्कुल बारीक पीस लिया है करने के बाद ही आप देखेंगे कि आपका चेहरा एकदम चमक जाएगा और दाग धब्बे तो बिल्कुल गायब हो जाएंगे अब मैं आपको बताऊंगी गुलाब जल बनाना इसे बनाना तो बिल्कुल आसान है और ये मिल्टो में बन जाता है इसके लिए मैंने लिया यहा जब तक ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हो गया एक घंटे तक गरम पानी में गुलाब की पंकुडियों को छोड़ने के बाद आप देख सकते हैं कि इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है इसके बाद मैंने गुलाब जल को चैछनी से अच्छी तरह से छान लिया और गुला गुलाब जल और इसे मैं ब्रस की हेल्प से अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी यहां पर मैं इसे अपने फेस पर नहीं बलकी हाथों पर लगा कर दिखाऊंगी इसे हमें अपने फेस पर ब्रस की हेल्प से 2-3 कोड लगाना है और सूखने के बाद नॉर्मल पानी से धूल देना है तो यहाँ पर तैयार है हमारा गुलाब जल और सांदार फेस पैक जिसे दो से तीन बार आप लगाएंगे आपका चेहरा बिल्कुल चमक जाएगा और दाग धबो का तो पता ही नहीं चलेगा कि वो कहां चले गए वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्र करना न भूले मिलते हैं एक नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों